बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नजीब अली और आप देख रहे हैं public Academy. वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबको रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Public Academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Public Academy को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको इस बेल आइकन के ज़रिए मिलती रहे। चलिए हम अपना वीडियो शुरू करते हैं। आज हम डिस्कस करेंगे Negative sentence के बारे में। आइए हम शुरू करते हैं। Negative यानी मनफी फ़िक्रे। फ़िक्रों को मनफी बनाने के लिए इमदादी फ़ेल इज़ एम आर के फ़ौरन बाद नॉट इस्तेमाल किया जाता है। नाजरीन, मैं दोबारा रिपीट करता चलूँ कि फ़िक्रों को मनफी बनाने के लिए इमदादी फ़ेल यानी इज़ एम आर के बाद नॉट इस्तेमाल किया जाता है, यानी पहले सब्जेक्ट, उसके बाद इज़ एम आर, उसके बाद नॉट और उसके बाद इंग यानी इंग फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट लगाया जाता है। यानी पहले सब्जेक्ट, फिर is am are, is am are के बाद नॉट, उसके बाद इंग फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्टिव लगाया जाता है। मैं सबक याद नहीं कर रहा हूँ। मैं सबक याद नहीं कर रहा हूँ। इसकी ट्रांसलेट क्या होगी? I am not learning my lesson. I am not learning my lesson यानी मैं सबक याद नहीं कर रहा हूँ। I am not learning my lesson. वो गलती नहीं कर रही है। वो गलती नहीं कर रही है। She is not making a mistake. I repeat again, she is not making a mistake. हम किताबें नहीं खरीद रहे हैं। हम किताबें नहीं खरीद रहे हैं। We are not buying the books. Interrogative sentence. Interrogative means सवालिया फ़िक्रे। फ़िक्रों को सवालिया बनाने के लिए इमदादी फ़ेल, जिसको English में हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, यानी इमदादी फ़ेल इज़ एम आर को फ़िक्रे के शुरू में यानी फ़ाइल से पहले लगाया जाता है। फ़ाइल मीन्स जिसको English में सब्जेक्ट कहते हैं, यानी सब्जेक्ट से पहले लगाया जाता है।
मैं दोबारा रिपीट करता चलूँ कि फ़िक्रों को सवालिया बनाने के लिए इमदादी फ़ेल इज़ एम आर को फ़िक्रे के शुरू में यानी फ़ाइल से पहले लगाया जाता है। जिस तरीके से अगर कोई भी सेंटेंस है तो उसमें इज़ या एम या आर सब्जेक्ट से पहले लगाया जाएगा, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद इंग फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट लगाया जाएगा। क्या हम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं? नाजरीन, मैं दोबारा रिपीट करता चलूँ कि क्या हम अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं? इसकी ट्रांसलेट क्या होगी? Are we wasting our time? Are we wasting our time? क्या फ़ातिमा सेब खरीद रही है? क्या फ़ातिमा सेब खरीद रही है? Is Fatima buying apples? Is Fatima buying apples? क्या मैं घंटी बजा रहा हूँ? क्या मैं घंटी बजा रहा हूँ? Am I ringing the bell? Am I ringing the bell? Note, नाजरीन ये चीज़ अपने पास आप नोट्स में लिख लीजिएगा। इस टेंस में आई के साथ हमेशा इमदादी फ़ेल एम इस्तेमाल होता है। नाजरीन, मैं दोबारा रिपीट करूं, इस टेंस में आई के साथ हमेशा इमदादी फ़ेल एम इस्तेमाल होता है और वी, यू, दे या किसी भी जमा फ़ाइल के साथ इमदादी फ़ेल आर इस्तेमाल होता है और ही, शी, इट या किसी भी वाहिद फ़ाइल के साथ इमदादी फ़ेल इज़ इस्तेमाल होता है। नाजरीन, मैं दोबारा रिपीट करता चलूँ कि ये चीज़ आप अपने नोट्स बुक में नोट कीजिएगा। इस टेंस में आई के साथ हमेशा इमदादी फ़ेल एम इस्तेमाल होता है। वी, यू, दे या किसी भी जमा फ़ाइल के साथ आर इस्तेमाल होता है और ही, शी, इट या किसी भी वाहिद फ़ाइल के साथ इज़ इस्तेमाल होता है। यानी जमा फ़ाइल या वी, यू, दे के साथ आर और ही, शी, इट या सिंगुलर सब्जेक्ट जिसको हम वाहिद फ़ाइल कहते हैं उनके साथ इज़ इस्तेमाल होता है। नाजरीन, मैं हूं नजीब अली और आप देख रहे थे Public Academy. मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Public Academy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल Public Academy को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको इस बेल आइकन के ज़रिए मिलती रहे। और आखिर में वीडियो को।